Namskar dosto, मैं किशन उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका अपने Red Act यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हो आप? सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप एक नया cpu build करने का सोच रहे हो या नया cpu आप खरीदना चाहते हो अच्छे प्रोसेसर में कम दाम में, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं मात्र पाँच हज़ार से लेकर पचपन सौ के बीच में आपको एक ऐसा cpu build करके दिखाने वाला हूँ जिसका आपको इंतजार था। जी हाँ दोस्तों, मात्र पाँच हज़ार में आप अच्छे प्रोसेसर, अच्छे हार्ड डिस्क, अच्छे रैम में, जो कि मैंने खुद इसको बिल्ड करवाया हुआ है अपने इंजीनियर से, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप भी उस तरह का cpu build करवाएं। मात्र पाँच हज़ार और पचपन सौ के बीच में अगर आपका बजट कम है और आप कुछ अच्छा खोज रहे हैं cpu, तो दोस्तों ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूँ कि आप मदरबोर्ड कौन सा लें, प्रोसेसर कौन सा लें, रैम कौन सा लें, हार्ड डिस्क कौन सा लें, S M P S, cabinet, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें आपकी इस कन्फ्यूजन मैं दूर करने वाला हूं। और मात्र मॉनिटर सहित पाँच से छः सात हज़ार रुपये में आप एक कंप्यूटर अच्छा प्रोसेसर में ले पाओगे और सारा काम एडिटिंग से लेकर के मिक्सिंग तक आप उससे कर पाओगे। तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों हमारा यहाँ पे एक cpu है जिसको मैंने असेंबल कराया था, लगभग पाँच हज़ार रुपया लग गया था। बहुत ही अच्छे प्रोसेसर के साथ, बहुत ही अच्छा स्पीड है उसका और हार्ड डिस्क भी इसका सबसे best है और इसका जो रैम वगैरह है, प्रोसेसर है, मदरबोर्ड है और साथ ही साथ ये इंटेक्स का जो ये कैबिनेट है, यहाँ पे देख सकते हैं इंडेक्स, जो कि ये मेरा ही असेंबल किया हुआ पीसी है। और इसको लगभग मैंने चार पाँच दिन चलाया, तो मैं सोचा कि चलो आज मैं आपको इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ और इसका रिव्यू देता हूँ कि यह चलता कैसे है। क्या पाँच हज़ार के रेंज में कोई अगर cpu बनवाता है तो क्या वो एडिटिंग से लेकर के और ऑनलाइन वर्क या gameing वगैरह काम कर सकता है? तो इसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। इस प्रोसेसर में क्या आप इतना कर सकते हो, इस प्रोसेसर से ये सारा काम कर सकते हो, हैंग वोंग का क्या सीन है, क्या हैंग करता है या नहीं, पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो पूरा देखिएगा शुरू से लेकर अंत तक। तो सबसे पहले मैं स्टार्टिंग करता हूं दोस्तों। देखिए इसका फाइनली अभी मैं इसका पूरा खोल के दिखाऊंगा, पूरा पुर्जा का पुर्जा इसका मैं खोल दूंगा, ठीक है। टोटल ये हमको पड़ गया है पाँच हज़ार से लेकर पचपन सौ के बीच में ये हमारा cpu पड़ा है, जो कि बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर के साथ है। तो सबसे पहले आइए इसको हम फटाफट इसका पीछे का स्क्रू खोलते हैं, जो कि मैंने पहले से खोल के रखा है, थोड़ा सा बस मुझे ढील करना है। तो चलिए इसको हम फटाफट खोल देते हैं। आपके सामने इसको मैं खोलता हूँ और उसका एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इसको मैं रखता हूँ इसको साइड में। पीछे से मैं देखिए एक स्क्रू मैंने खोल रखा है, स्क्रू और लगा है, इसको भी मैं खोल लेता हूँ। ये देखिए, इसको देखिए मैंने कितने जुगाड़ से बनवाया था, जो कि मुझे पाँच हज़ार से कम पड़ा था, लेकिन आप पर अगर बनवाते हो तो आपको पाँच हज़ार से लेकर पचपन सौ के बीच में इसका प्रोसेसर पड़ने वाला है। अभी देखो इसको मैंने खोला भी नहीं था, करता कुर्ती पड़ा होगा इसमें। इसको मैं रखता हूँ, देखिए बिल्कुल एकदम नया ही है, इसको मैं साइड में रखता हूँ।
फाइनली देखिए हमारा कुछ मदरबोर्ड इस तरह का आपको मिलेगा दिखने के लिए, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये इसका फाइनली मदरबोर्ड पूरा पूरा इसमें फ़ैन है, एस एस साइन का फ़ैन लगा है, एस एम पी एस लगा है और कैबिनेट है इंटेक्स का, और मदरबोर्ड है इंटेल का है, Core2 Duo वाला इसका प्रोसेसर लगा है। तो पूरी मैं आपको इसमें प्राइस बता देता हूँ आपको, इसमें पूरा सेट पहले मैं आपको बता दूँ कैसे आपको लेना है। नॉर्मली आपको जाना है कंप्यूटर की दुकान पे और इंटेल का बोलना है, एस एस साइन का एक मदरबोर्ड आता है इंटेल का Core2 Duo processor वाला, वो लगभग आपको तीन हज़ार रुपये में पड़ जाएगा, जिसमें आपको ये फ़ैन रहेगा, ये जो कि आप फ़ैन देख रहे हैं। इसके बाद इसके नीचे प्रोसेसर लगा होता है, Core2 Duo का प्रोसेसर रहेगा, फ़ैन के नीचे होता है। और यहाँ पे ये जो पूरा मदरबोर्ड देख रहे हैं, पट्टी सी पूरी लगी हुई है, वो टोटल आपको तीन हज़ार से लेकर पैंतीस सौ के बीच में आपके मार्केट के हिसाब से आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ इसका रैम वगैरह का क्या है, तो यहाँ पर रैम देख सकते हैं आप, यहाँ पे लगा हुआ है, जो कि इसमें टू जी बी का रैम मैंने लगवाया है, टू जी बी का और मैंने इसमें लगवाने वाला हूँ, क्योंकि चार जी बी से कम का इसमें मज़ा नहीं आने वाला है, तो दो जी बी और मैं इसको लगवाने वाला हूँ, जो कि नॉर्मली आपको पाँच छः सौ रुपये में नया मिल जाता है मार्केट में, ठीक है। तो आपका हो गया टोटल तीन हज़ार से लेकर पैंतीस सौ। अब प्लस ये जो कैबिनेट है इंटेक्स का, वो आपको पड़ जाएगा मार्केट के हिसाब से, हमारे यहाँ तो लगभग पड़ा है हज़ार रुपये का, तो हमारे हिसाब से यहाँ पे हो गया पैंतीस पैंतालीस सौ रुपये में पूरा आपका कैबिनेट हो गया, ये मदरबोर्ड हो गया, रैम हो गया, और ये जो प्रोसेसर है Core2 Duo का प्रोसेसर है, ये हो गया। अब इसके बाद आता है ये S M P S. S M P S मैंने पुराना लगवाया था क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास था एस एम पी एस, तो आपको मिल जाएगा चार से पाँच सौ रुपये की, ये भी आता है, यानी टोटल मिला जुला के चार हज़ार रुपये आपका हो गया, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए इसका कैबिनेट हो गया, कैबिनेट वगैरह का सारा दाम हो गया। मेन चीज़ इसमें आता है ये हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क यहाँ लगा होता है। इसका प्राइस अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें कितना लगवाना चाहते हो हार्ड डिस्क, पाँच सौ जी बी या ढाई सौ जी बी। तो अगर आपको नॉर्मली वर्क करना है तो ढाई सौ ढाई सौ जी बी मैक्सिमम होता है, लेकिन और अगर बाय the way अगर आप और कोई ज़्यादा फाइल वगैरह रखते हो तो आपको पाँच सौ जी बी या हज़ार जी बी आपको लेना सबसे बेटर रहेगा, जो कि टोटली इसमें कुछ नहीं है। नॉर्मली आपको तीन हज़ार रुपये में ये पूरा सेट ही मिल जाता है, तीन हज़ार पैंतीस सौ में किसी दुकानदार के पास आप जाओगे तो इसमें अलग अलग मैं आपको बताऊंगा, रैम बताऊंगा, ये प्रोसेसर फ़ैन बताऊंगा, मदरबोर्ड बताऊंगा, तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इसलिए नॉर्मली आपको जाना है, असेंबल करके दुकानदार रखे होते हैं, उनसे इंटेल का Core2 Duo processor वाला मदरबोर्ड आता है और डबल फोर जीरो टू करके आता है, एस एस साइन का यहाँ पे लोगो लगा है, देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे शायद दिख रहा होगा। यहाँ पे टोटली आपको तीन हज़ार से पैंतीस सौ मिल जाएगा, पाँच सौ का ये एस एम पी एस हो जाएगा, चार हज़ार रुपये इसका हो गया, हज़ार रुपये का हार्ड डिस्क मान लो, पाँच हज़ार और पाँच सौ, छः सौ, आठ सौ के बीच में ये आपका पूरा कैबिनेट मिलता है, जो कि टोटली आपका पचपन सौ रुपये के आसपास में टोटली खर्चा है। आपका एक नंबर का ये cpu build हो जाएगा। और बात रही मॉनिटर की, तो इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ के बीच में अच्छा खासा जेब्रॉनिक्स का मॉनिटर मिल जाता है एक साल के वारंटी के साथ। तो फाइनली कुछ हमारा इस तरह का इसका लुक है। मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखाता हूँ ताकि कुछ क्लियर दिखे आपको।
थोड़ा अकेले में परेशानी हो रही है यार वीडियो बनाने में। यहाँ पे देख सकते हैं आप अच्छा सा, इसमें बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है यार, इसमें ऑनलाइन वर्किंग कर सकते हो आप, गेमिंग खेल सकते हो, ऑनलाइन वर्क, कोई भी ऑनलाइन वर्क हो, एडिटिंग हो, कोरल ड्रा हो, फिल्मोरा हो या मिक्सिंग हो, सब कुछ आप इससे कर सकते हो। चार जी बी रैम लगवाने के बाद। ये का पीछे का कुछ इस तरह का लुक है, पूरा आप देख सकते हो कितना पोर्ट दिया है, चार पोर्ट है इसमें। और पी एस टू शायद इसमें नहीं दिया है, पी एस टू नहीं है, ये वो हो गया एच डी कार हो गया। ये यहाँ पे कुछ स्पीकर वगैरह का दिया है, यहाँ पे पावर सप्लाई रहता है, ये तो नॉर्मली अपने हाथ में होता है, S M P S change कराया जाता है। अब मैं आपको आगे से इसका दिखाता हूँ लुक कैसा है। यहाँ पे देखिए आगे से कुछ कैबिनेट है, कैबिनेट तो आप अपने हिसाब से चूज कर लेना, लेकिन कैबिनेट वही लेना जिसमें ये दिया हो डी वी डी राइटर वाला, क्योंकि नए जितने भी आ रहे हैं, जितने भी कैबिनेट इसके इंटेक्स के आ रहे हैं उसमें ये डी वी डी आर वाला नहीं दिया होता है, तो आप डी वी डी आर वाला देख लेना, नहीं तो भविष्य में फिर आपको काटना पीटना पड़ेगा, तो इसकी शोक ख़राब हो जाएगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप D D V D R वाला ही लें, ठीक है। यहाँ पे कुछ इसका पावर ऑन ऑफ का स्विच दिया है, और तो कुछ इसमें है नहीं। नॉर्मली असेंबल किए हुए CPU में कुछ ज़्यादा नहीं होता है। ये नॉर्मली बोर्ड का आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा, बोर्ड आपको नॉर्मली तीन हज़ार से लेकर पैंतीस सौ रुपये के बीच में पूरा ये नीचे का बोर्ड ही मिल जाता है, मदरबोर्ड, ठीक है। और अच्छा खासा आप उसमें वर्क होंगे करेंगे। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप Core2 Duo वाला ही लें। Core2 Duo बहुत ही बेहतरीन चल रहा है। I three, I five, I seven या नेक्स्ट जनरेशन, सेवन जनरेशन की लेने की ज़रूरत नहीं है। उसमें बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है, सारा काम आपका I think कर देगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में यही बात करने वाला था। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।